यूं तो हर आदमी पैसे बचाने के लिए बहुत जादा जतन करता है, फिर भी कई बार दुर्भाग ये और कई कारणों के चलते वो पैसा ना कमा पाता है और ना ही बचा पाता है, इसके पीछे घर का वास्तू भी एक कारण हो सकता है, आई आपको बताते हैं कुछ ऐसे ही वास्तू टिप्स की बारे में जो आपके पैसे को बचाने में मदद करेगा, सबसे बड़ी बात कोई चुपाए तो ऐसे हैं जिन में एक रुपया भी खर्च नहीं होता है, कभी भी दक्षिर दिशा की तरफ मुख करके खाना ना खाएं, घर की सुक समरिद्धी तो जाती ह साथी आर्थिक समस्याएं भी आती हैं, व्यक्ती पैसों की तंगी में घिर जाता है, अगर आप दक्षिर दिशा में मुख करके खाना खाते हैं तो इस आदत को आज ही बदल डालें, दोस्तों दक्षिर पश्यम कोने में आपको तिजोरी रखनी हैं, और वास्तु के निसा उसका मुख उत्तर दिशा में खुलना चाहिए, उत्तर दिशा भगवान कुबेर की दिशा मानी गई है, इससे तुरंती घर में पैसा आने लगता है, पैसों से संबंदित समस्याएं समाथ होने लगती हैं, घर के में गेट को हमेशा सजा कर साफ सुत्रा बना कर रखें, न आपके घर के पास में रोड है, तब भी आपको अपने घर को हर दिन साफ करना चाहिए, इससे आपके घर के अंदर एक पॉजिटिवटी बनी रहती है, साथी साथ आपके घर में कोई भी नकरात्म कूजा नहीं आ पाती, घर में इलेक्ट्रोनिक उपकरन जो हैं, या फिर नल सही होने चाहिए, पानी टपकता रहे, या फिर दर्वाजे में से अगर आवाज आती रहे, तो ये सब चीज़ें खराब मानी जाती है, इससे घर की सुक शान्ती खत्म होती है, और दोस्तों आपको बता दें कि घर में पेड़ पॉदे लगाने बहुत अच्छे माने ज होती है उसमें, और आप अपने परिवार या पारिवारिक बिजनस पर आने वाली जो भी अपरिये घटनाए हैं उन्हें टाल सकते हैं, बड़े पेड़ लगाना संभव ना हो तो घर में तुलसी, मनी प्लांट और चोटे-चोटे पॉदे आप लगा सकते हैं, दोस्तों इ इसे भी घर में मालक्ष्मी का वास होता है